हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Being Bankers में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे inequality की। inequality रीजनिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ईजी टॉपिक है। बस एक बार आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है and then practice and practice. चलिए क्वेश्चन से मैं बताता हूँ। हम कुछ क्वेश्चन करेंगे इसके, जिसमें आप ये देखिए कि हमारे पास ऑप्शन रहते हैं इस तरीके से, जिसे हमें सेलेक्ट करना होगा जब हम कंक्लूजन को सॉल्व, स्टेटमेंट को सॉल्व करेंगे और कंक्लूजन को चेक करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा जो मकसद रहता है वो रहता है स्टेटमेंट को सॉल्व करना, then conclusion को उस स्टेटमेंट से कंपेयर करना और जो सही रहेगा उस रूल को चेक करना, मतलब सेलेक्ट करना। ठीक है, किस तरीके से करते हैं देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहले तो ये देखिए कि ये सेपरेट सेपरेट कॉमा से हुआ है तो हमें इसे एक रो में करना है। किसका कैसे लिंक है वर्ड का, वो हमें पहले चेक करना होता है। किस तरीके से देखिए, सबसे पहले जैसे मेरे पास लिखा है T is greater than K is greater than Y। अब यहाँ पर ये देखिए कि T के Y में से किसी का कोई लिंक है क्या? यदि वो है तो उसे नोट डाउन कर लीजिए। जैसे K का लिंक क्या है, K से छोटा और बराबर J है, साथ ही साथ बराबर G है। ठीक, ये दोनों सॉल्व कर दी हमने। अब बात आती है इसकी, तो ये देखिए Z और Z same दिख रहा है। जब सेम दिख रहा है तो आप ये देखिए G is less than equal to C है, G छोटा है और बराबर है C से, C is less than I। ठीक, अब यहां देखिए I का लिंक मिल रहा है, N और M का नहीं मिल रहा है, तो इसे अब हम सॉल्व करेंगे। I जो है वह छोटा है N से, बड़ा और बराबर है M से। ठीक है, ये फॉर्मेट बनाने में हमें कंपैरिजन करने में थोड़ा आसानी होती है, इसलिए ये हम बनाते हैं। या हो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो गई तो आप डायरेक्ट भी इसे कंपेयर कर सकते हैं। चलिए कंपेयर करते हैं। N is greater than K, क्या N K से ग्रेटर है? ये N है, क्या ये के से ग्रेटर है? तो चेक करिए, के छोटा है जी से, ओ के बराबर है जी के, जी छोटा है सी से, सी छोटा है आई से और आई छोटा है एन से। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि n is greater than k, मतलब ऑप्शन नंबर वन हमारा सही होगा। देखिए एन बड़ा है के से। ठीक, अब c is less than equal to T, क्या c less than equal to T है? सी छोटा और बराबर दोनों है टी से, तो सी जो है और टी यहाँ है, दोनों अपोजिट सिंबल यहाँ यूज हुए हैं। इसका मतलब ये है कि इनका रिलेशन नहीं बनेगा। ठीक है, तो ये रॉन्ग हो गया। Third option m less than J, क्या m छोटा है जे से? तो अब यहाँ देखिए, चूंकि इसे कंपेयर करने में थोड़ा टफ होगा, मैं यहाँ बना देता हूं कि आई बड़ा है एम से। ठीक है, जैसा ये रिलेशन है वही हमने यहाँ बना दिया है। ठीक है, अब यहाँ देखिए दो अपोजिट सिंबल आए हैं, इसका मतलब ये है कि जे और एम का भी हम रिलेशन नहीं निकाल सकते। इसका मतलब ऑप्शन नंबर थ्री भी फॉलो नहीं होगा। तो हमारे पास इनमें से कौन सा फॉलो होगा? Only first follow, option number three इसका आंसर होगा। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। नहीं आ रहा है, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये जो क्वेश्चंस है अगले, अगले जो चार क्वेश्चन है उसके लिए ये सेम रूल फॉलो होगा, इसलिए मैंने एक ही बार लिखा है। चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो एक ही लाइन में जैसा मैंने बोला लाने की कोशिश करिए। तो यहाँ पर F is less than G is less than D is less than H और H is greater than C। अब C से रिलेशन है तो C is equal to F, C और F बराबर है और C जो है वो ग्रेटर है A से, हम ऐसा भी लिख सकते हैं। चूंकि C और F सेम क्लास में है, सेम एज ग्रुप के हैं, तो इसलिए आप इसे एक्सचेंज भी कर सकते हैं, कहीं पे भी लिख सकते हैं। तो ये एक रो में आ गया। अब देखिए कंपेयर करना कितना आसान हो जाता है। H is equal to A है क्या? H और A बराबर है? बिल्कुल नहीं है। G लेस देन C है, G को देखिए लेस देन C है, नहीं है, क्योंकि दो अपोजिट साइन आ गए। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कौन सा फॉलो होगा? Neither one nor second follow. Option number five जो है वो फॉलो होगा, neither one nor second follow. ठीक है, नोट डाउन करते भी जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए M less than D greater than K, K is less than equal to R, ठीक, और R is greater than F. Single row में ला लिए हमने, ठीक है। समझ में नहीं आ रहा हो तो आप पॉज करके क्लियर कर लीजिए डाउट, ठीक। D is greater than R, क्या डी आर से बड़ा है? नहीं है। क्यों? क्योंकि दोनों सिंबल अगर अपोजिट में हैं तो ये गलत होगा, कंपेयर नहीं होगा। R is greater than M, क्या आर एम से ग्रेटर है? तो ये भी नहीं है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर टू भी फॉलो नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? Again five, neither one nor second follow. Next question देखिए। अब इस क्वेश्चन में हमें सिंगल लाइन में बनाने की जरूरत नहीं है, ये सबसे इजी क्वेश्चन रहता है कि इसमें सीधे कंपेयर करिए आप। अब यहाँ देखिए बी क्या ग्रेटर है ई से? बिल्कुल। यहाँ पर ये चीज ध्यान देने की है कि बी ग्रेटर है, ना कि ग्रेटर और इक्वल टू दोनों है, क्योंकि यहाँ इक्वल टू है, यहाँ इक्वल टू है, बट यहाँ इक्वल टू नहीं है, इसलिए बी केवल ग्रेटर है ई से। Second option, N is greater than K, क्या एन के से ग्रेटर है? बिल्कुल सही, एन के से ग्रेटर है, जो क्लियर दिख रहा है, ठीक। के की जगह टी को रख दोगे तो भी वही आएगा, ठीक है। तो यहां पर हमारा ऑप्शन क्या होगा? Third, both first and second follows. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है? F is greater than K greater than equal to H, ठीक है, H कहीं है? नहीं है, K है, तो K से रिलेशन हम बनाते हैं। K is less than equal to L is equal to G, और एक और हमारे पास क्या है, L से L is greater than B and B is greater than equal to V, ठीक, ये सिंगल लाइन में बन गया। अब रिलेशन देखिए B और F के बीच में है, B यहाँ है, F यहाँ है, तो इस तरीके से रिलेशन चलेगा, ठीक। इसे सिंगल लाइन में बनाने की कोशिश करें तो कैसा बना सकते हैं आप, ये देख के बताता हूं मैं आपको। F is greater than K, ठीक है, K is less than equal to L और L is greater than B. इस ऑप्शन के लिए हमें कुछ इस तरीके से इसे बनाना होगा। ठीक है, अब कंपैरिजन कर सकते हैं हम एफ और बी के बीच में। तो F is less than, B is less than F है क्या? B is less than F नहीं होगा क्योंकि ये सिंबल थोड़ा सा गड़बड़ आ गया है, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत होगा। ठीक, H is greater than V, अब इसका काम खत्म। अब ये देखिए यहां पर कंपैरिजन करेंगे, H और V के बीच में है। ठीक है, अब इसे कैसे बनाना है हमें देखिए, H less than equal to K है और K जो है वो less than equal to L है और B जो है वो लेस देन L है और कुछ इस तरीके से ये सिंगल लाइन में बनेगा। तो अब H और V का कंपैरिजन करिए, H यहाँ है, V यहाँ है, लेकिन साइन अपोजिट दोनों क्रॉस कर रहे हैं, इसका मतलब ये भी फॉलो नहीं करेगा। इसका मतलब इसका भी आंसर जो होगा fifth, neither first nor second follows. तो इस तरीके से हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। कुछ अलग-अलग तरीके के पैटर्न भी आते हैं जो हम आपको अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। इस तरीके के जितने क्वेश्चन आपको किसी भी माध्यम से मिलते हैं तो उसकी प्रैक्टिस जरूर करिए। ओके फ्रेंड्स, तब तक के लिए थैंक यू।